पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था एलुवियल सॉइल। आज की इस वीडियो में हम सबसे पहले पढ़ेंगे Black soil. Black soil क्या होती है, नेम से ही समझ में आ रहा है, ब्लैक इन कलर होती है। Also known as regur soil and black cotton soil. Black soil को रेगुर सॉइल के नाम से भी जाना जाता है और क्योंकि कॉटन ग्रो करने के लिए Black soil बेस्ट होती है, इसीलिए इसका नाम ब्लैक कॉटन सॉइल भी है। Next important factor, parent rock material. Black soil के लिए पेरेंट रॉक में कुछ मटेरियल होना चाहिए, वो इसका एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। यानी Black soil वहीं पे पाई जाएगी जहाँ पे पेरेंट रॉक मटेरियल होगा। पेरेंट रॉक क्या होता है? जो सॉइल की लेयर्स होती हैं उसका जो बॉटम, जो सबसे नीचे वाला लेयर होता है, उसे हम पेरेंट रॉक बोलते हैं। नेक्स्ट, जो Black soil है वो क्या है, कहाँ कहाँ पे स्प्रेड है? नॉर्थ वेस्ट डेक्कन प्लेट्यू। जो नॉर्थ वेस्ट डेक्कन प्लेट्यू है वहाँ पे Black soil पाई जाती है, जो कि किससे बनी होती है? लावा फ्लोज। जब वॉल्केनो इरप्शन होता है तो उसमें से जो लावा निकल के आता है, जब वो ठंडा हो जाता है उसके बाद वहाँ पे क्या बनती है? Black soil बनती है। और साथ ही साथ Black soil में क्या होता है? क्ले मटेरियल भी होता है, क्ले जैसा मटेरियल होता है Black soil में। Black soil covers the plateaus of Maharashtra, Saurashtra, Malwa, MP, Chhattisgarh and extended in the south east along the Godavari and Krishna valley. Black soil कहाँ कहाँ पे पाई जाती है? एक तो मैंने बताया नॉर्थ वेस्ट डेक्कन प्लेट्यू में और महाराष्ट्र, सौराष्ट्र, मालवा, एमपी, छत्तीसगढ़, यहाँ पे भी Black soil पाई जाती है। साथ ही साथ गोदावरी और कृष्णा वैली का जो साउथ ईस्ट पार्ट है वहाँ पर भी Black soil पाई जाती है। एरेशन ऑफ सॉइल में, एरेशन ऑफ सॉइल मीन्स जो एयर होती है उसका सॉइल के अंदर आना और सॉइल से बाहर जाना, इसको क्या बोलते हैं? एरेशन ऑफ सॉइल। तो जब डीप क्रैक्स बन जाते हैं सॉइल में तो उसकी हेल्प से क्या होता है कि जो एयर है वो ईजिली पास हो पाती है। नेक्स्ट है sticky when wet, therefore needed to be tilled immediately after first shower और ड्यूरिंग प्री मानसून पीरियड। जो Black soil होती है वो क्या होती है? स्टिकी इन नेचर होती है। जब वो गीली हो जाती है तो वो स्टिकी इन नेचर होती है। स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि उसमें क्ले मटेरियल होता है, इसकी वजह से जब उसमें पानी डाला जाता है या फिर जब Black soil वेट होती है तो वो क्या बन जाती है और स्टिकी बन जाती है नेचर में। इसीलिए क्या करना पड़ता है कि जैसे ही फर्स्ट शावर होता है, फर्स्ट शावर मतलब जब हल्की हल्की बारिश आती है या फिर प्री मानसून पीरियड में ही क्या करना पड़ता है, इमीडिएटली जो Black soil है उसको टिल करना पड़ता है, यानी इमीडिएटली कल्टीवेशन करना पड़ता है। क्योंकि अगर हम फर्स्ट शावर के बाद तुरंत उसमें टिलिंग नहीं करते हैं या प्री मानसून पीरियड में ही उसमें टिलिंग नहीं करते हैं क्यों, तो उसके स्टिकी नेचर की वजह से उस पर कल्टीवेशन करना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसीलिए Black soil में हमें फर्स्ट शावर के बाद या फिर प्री मानसून पीरियड में ही टिलिंग करना पड़ता है। अब नेक्स्ट हमारी सॉइल है red and yellow soil. Red and yellow soil name से ही समझ में आता है, रेड या येलो होती है नेचर में। अब red and yellow soil form कैसे होती है? Crystalline igneous rocks in low rainfall area. Red and yellow soil form कैसे होती है? जहाँ पे इग्निशियस रॉक क्रिस्टल फॉर्म में होती है। इग्निशियस रॉक क्या होती है? जब वॉल्केनो इरप्शन होता है तो उसमें से जो लावा निकल के आता है, जब वो ठंडा हो जाता है और सॉलिड फॉर्म में आ जाता है तो इग्निशियस रॉक्स फॉर्म होती है। ठीक है, तो यहाँ पे इग्निशियस रॉक किस फॉर्म में होती है? क्रिस्टल फॉर्म में होती है। और किस एरिया में? लो रेनफॉल एरिया में। तो means red and yellow soil कहाँ पे होगी? जहाँ पे इग्निशियस रॉक क्रिस्टल फॉर्म में होगी और साथ ही साथ वो एरिया क्या होगा? लो रेनफॉल एरिया होगा। Red and yellow soil अब फाउंड कहाँ पे होती है, कहाँ कहाँ पे पाई जाती है? Eastern and southern part of Deccan plateau. Deccan plateau का जो ईस्ट और साउथर्न पार्ट होता है वहाँ पे पाई जाती है red and yellow soil. Orissa, Chhattisgarh, middle Ganga plains and western Ghats, Orissa और छत्तीसगढ़ स्टेट में पाई जाती है। साथ ही साथ जो गंगा प्लेन है उसके मिडिल पार्ट में पाई जाती है रेड एंड yellow soil और वेस्टर्न घाट में पाई जाती है। अब रेड एंड येलो दो कलर हैं, तो ये सॉइल रेडिश कब होती है? Due to diffusion of iron in crystalline and metamorphic rock. Metamorphic rock क्या होती है? जो इग्निशियस रॉक होती है, जब उसमें बहुत ज़्यादा क्लाइमेट का प्रेशर पड़ता है, बहुत ज़्यादा हीट वगैरह का प्रेशर पड़ता है, तो जो इग्निशियस रॉक होती है वो टूट जाती है और क्या बनाती है? मेटामॉर्फिक रॉक बनाती है। तो यहाँ पे रेडिश कब होगा? जब आयरन जो होगा वो मेटामॉर्फिक रॉक के साथ डिफ्यूज़ होगा। Crystalline and metamorphic rock, metamorphic rock crystal metamorphic rock के साथ जब डिफ्यूज़ करेगा तब जो सॉइल होगी वो रेडिश होगी। और येलो कब होगी? जब वो हाइड्रेटेड होगी, यानी जब वेट होगी। और रेडिश में हम बोल सकते हैं कि जब वो हाइड्रेटेड नहीं होगी तब रेडिश, और जब हाइड्रेटेड होगी तो Yellow soil होगी। अब रेड एंड Yellow soil में क्रॉप्स कौन कौन सी ग्रो हो सकती हैं? Corn, oil seed, pulses etcetera. ये तीनों यहाँ पे मैंने एग्जांपल दिए, और भी बहुत सारी क्रॉप जो है रेड एंड Yellow soil में ग्रो हो सकती हैं। नेक्स्ट हमारा है Arid Soil. Arid Soil क्या कर, होती है? रेड टू ब्राउन रेंज करती है कलर में। Next, sandy in texture and saline in nature. Arid soil क्या होती है? सैंडी इन टेक्सचर होती है, यानी रेतीली होती है, और साथ ही साथ सलाइन इन नेचर होती है। सलाइन इन नेचर मीन्स कि उसमें जो सॉल्ट का अमाउंट होता है वो हाई होता है। अब Arid Soil फाउंड कहाँ पे होती है? ड्राई क्लाइमेट और हाई टेम्परेचर में, मतलब जहाँ पे जो क्लाइमेट होगा सूखा होगा या फिर ज़्यादा गर्मी होगी और कम रेनफॉल होगी, वहाँ पे Arid Soil फाउंड होती है, यानी ड्राई क्लाइमेट और हाई टेम्परेचर। अब ड्राई क्लाइमेट और हाई टेम्परेचर होता है, इसी की वजह से जो सॉइल होती है वो क्या होती है? सैंडी इन Texture and saline in nature होती है, क्योंकि वहाँ पे बारिश तो होती नहीं है, इसलिए उसका जो टेक्सचर होता है वो सैंडी होता है। अब ये सॉइल पाई कहाँ पे जाती है? नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट, हमारी कंट्री के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में, वो कहाँ पे? राजस्थान में जो अरावली रेंज है उसके पास में Arid Soil पाई जाती है। नेक्स्ट है हमारा जो Arid Soil होती है उसमें इवेपोरेशन जो होता है वो फास्ट होता है और सॉइल में ह्यूमस और मॉइस्चर की कमी होती है, कम अमाउंट में ह्यूमस एंड मॉइस्चर प्रेजेंट होता है। Next, after proper irrigation it becomes cultivable. अब जो Arid Soil होती है वो सैंडी इन नेचर होती है, इसीलिए जब हम वहाँ पे प्रॉपर इरिगेशन करेंगे उसी के बाद हम उसको कल्टीवेबल बना सकते हैं, उसी के बाद हम उसमें प्रॉपरली कल्टीवेशन कर सकते हैं। In lower horizon occupied by kankar because of increasing calcium content. Arid soil के लोअर हॉरिजन में, मतलब लोअर लेयर जो होता है Arid Soil का, वो क्या होता है, वहाँ पे ज़्यादा कंकड़ होते हैं। कंकड़ क्यों होते हैं? क्योंकि वहाँ पे जो कैल्शियम कंटेंट होता है वो बढ़ता जाता है। जैसे जैसे हम Arid Soil के लेयर में नीचे जाते जाएंगे, जो कैल्शियम कंटेंट होगा वो क्या होगा, इंक्रीज़ करता जाता है। अब वहाँ पे कंकड़ प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए जो फिल्ट्रेशन होता है वाटर का वहाँ पे अच्छे तरीके से नहीं हो पाता है Arid Soil के रीजन्स में। आज के इस वीडियो में हमने पढ़ा black soil, red and yellow soil and arid soil. Soil को हम कंटिन्यू करेंगे next video में।
आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और साथ ही साथ मेरे channel को subscribe भी कीजिए।